सो गाइस इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होती है और अभी आ चुका है हमारा Part:2 जो कि मैंने बोला था कि ज़रूर आएगा। और इसमें हम गए थे नीचे वाले पोर्शन में, तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ पर एंटर होते ही सबसे पहले टॉय शॉप थी, तो नूरेश ने बोला पापा मुझे लेना है टॉय। तो मैंने भी बचपन की याद ताज़ा करने के लिए लिया एक यो-यो, जो कि मैं अभी चलाना सीख गई हूँ। फिर जहांगीर ने लिया रूबिक क्यूब, नूरेश ने लिया ये चूजा। और गाइस बिलीव में यहाँ ये बेस्ट जगह है, यहाँ पे हर चीज़ थी। यहाँ पर बहुत सारे शॉप्स थे, आइसक्रीम के शॉप्स थे और रेस्टोरेंट थे छोटे-छोटे, कॉर्न्स की स्टॉल थी। और यहाँ पर ये ट्री इतना प्यारा ब्यूटीफुली डेकोरेट हुआ हुआ था। और यहाँ पर थे पॉपकॉर्न्स और यहाँ पर बलून्स वगैरह थे। फिर पापा ने बोला कि तुम जाओ और वहाँ से कॉर्न्स लेकर आओ।
अंकल कॉर्न का एक कप कितने का है?
वन फिफ्टी का है। एक मिनट।
तो गाइस मैंने ले लिया है ये कॉर्न का कप। और यहाँ पर आ चुकी है हमारी आइसक्रीम और मैंने ऑर्डर की थी कुल्फ़ी। तो बिलीव मी कुल्फ़ी भी बहुत ज़्यादा यमी थी और कॉर्न्स तो इतने ज़्यादा यमी थे कि क्या बताऊँ आप लोगों को। मैंने कुल्फ़ी खाई तो, तो उसके बाद मुझे ये दिखी स्टॉल जो कि थी स्प्रिलर पोटैटो की। तो हमने तो ये खाना था और ये जो तरीके से इसको बनाते हैं ना वो तो आप भी देख के शौक हो जाओगे। आज की वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है, एंड तक देखना। तो सबसे पहले उन्होंने उसका ऊपर वाला कवर, कवर कह रही हूँ, वो हटाई, जो होता है ऊपर वाला पोटैटो का, उसको अच्छी तरह से उन्होंने हटाया और पोटैटो को साफ़ कर दिया। और गाइस इनका बनाने का तरीका इतना यूनिक है ना, आप भी देखना ज़रूर। तो गाइस अभी उन्होंने पूरा इसको उसकी खाल वगैरह उतार दी। उसके बाद उनके पास थी एक मशीन जिसमें उन्होंने इसको डाला और गोल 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 घुमाने लगे। तो आगे से ना ऐसे स्प्रिंग की तरह ना वो बाहर आने लगी। फिर उन्होंने उसको स्टिक में लगाया और ऐसे स्ट्रेच किया और बूम, ये देखे गाइस, ये है हमारे स्प्रिलर पोटैटोस। पर नहीं नहीं, अभी रुको ज़रा, सब्र करो, अभी तो ये पकेगा। हमने लिया है मायो फ्लेवर, क्योंकि पहले हम ले रहे थे दूसरा फ्लेवर पर वो नहीं था चीज़ फ्लेवर, फिर हमने मायो फ्लेवर लिया। तो हमने सोचा कि मायो फ्लेवर में नरम होगी, पर उन अंकल ने बोला नहीं, मायो फ्लेवर में भी आपको बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी मिलेगी। और बिलीव मी गाइस वो क्रिस्पी भी थी और इतनी यमी थी, आपको भी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। तो उन्होंने उसको अच्छी तरह से मायो में कोट किया।
उनके बाद बहुत सारे सिरप्स थे जिन पे उनके नाम लिखे हुए थे। फिर उन्होंने उसको लिया। उन्होंने ना एक उनका मसाला वगैरह था वो भी उन्होंने डाला था पहले। तो उन, उसके बाद उन्होंने इसको अच्छी तरह से आगे पीछे से उसको ना अच्छी तरह से कोट किया और उसके बाद उन्होंने फ्लेम ऑन की और फिर ना उसको बेसिकली वो चेक कर रहे थे पहले कि सही फ्लेम है या फिर नहीं तो ऐसे कैसे डालते। तो गाइस यहाँ पे तो बहुत देर हो रही थी, मैं कब से खड़ी हुई थी, मैंने सोचा कब बनेंगे, मुझे इसको देख के क्रेविंग हो रही है। उसके बाद उन्होंने उसको डाला और बूम वो पकना शुरू हो गई। रुके मैं आपको ओवरव्यू दिखाती हूँ ना, देखें। तो उसके बाद ना वहाँ पर बहुत सारे बबल्स आना शुरू हो गए थे, जैसे कि आप देख सकते हो। मतलब कोई चीज़ फ्राई होती है तो ऐसे ही होता है, मतलब ये तो फ्राई नहीं हो रही, ऐसे ना ऑयल में कुछ सी चीज़ को पकाते तो ऐसे ही होता है। तो वहाँ पर ऐसे मतलब वहाँ पर बहुत सारे लोग आए हुए थे। हाँ दो दो और लड़कियाँ थी, वो मुझसे बड़ी थी और वो भी आई थी। उन्होंने बोला था कि भाई ये स्पिरल पोटैटो आप ही बनाने उन्होंने बोला हाँ। उन्होंने बोला हाँ मुझे भी जब आप बनाए ना तो मुझे भी इसकी वीडियो बनानी है, मैं अपने यूट्यूब चैनल पे डालूँगी। मैंने सोचा वाह यार, सारे यहाँ पे इसके ऊपर वीडियोस बनाएंगे, ये तो वायरल हो जाएगा। तो गाइस आप जब भी आए ना Point:300 पे स्पिरल पोटैटो ज़रूर ज़रूर से खाइएगा। और यार ये देखो देखो I mean तो अभी ये इसका जो बबल्स वगैरह हैं उसको एब्जॉर्ब करवा रहे हैं और बूम फिर से थोड़ा थोड़ा सा वो डिप करवा रहे हैं उसमें से। तो गाइस बिलीव मी ना, इसको खाने में ना अलग ही टेस्ट आता है, मतलब यम्मी था। वो मैं क्लिप रिकॉर्ड नहीं कर पाई, बट गाइस बिलीव मी बहुत ज़्यादा यम्मी था। तो उन्होंने उसे थोड़ी देर के लिए वहाँ पर रख दिया। अब मैं इतनी देर वीडियो बना रही थी ताकि मेरा कोई भी पार्ट मिस ना हो। तो जैसे कि आप देख रहे हैं अभी तक उसमें बहुत ज़्यादा बबल्स आ चुके हैं। इसको हल्का सा शेक किया और थोड़ा सा उसको लगा के देखा कि ये पकी है या फिर नहीं पकी। फिर अब मैं क्या बताऊं, उन्होंने इतनी देर लगाई इसको पकाने में, मैं कब से खड़ी हुई थी ऐसे, मुझे इतनी भूख लग रही थी इसको देख देख के, इतना मतलब यम्मी लग रहा था देखने में। एक यूनिक जो चीज़ें होती है ना वो मुझे ट्राई करना बहुत पसंद है, जो सबसे ज़्यादा मतलब यूनिक हो। जैसे ये ना मैंने और कहीं पर नहीं देखी, मैंने यूट्यूब पे देखी थी।
पर मैंने नहीं सोचा था कि मैं ऐसे रियल लाइफ में इसको एक्सपीरियंस करूँगी। I haven't thought about it. और ना इस, इनके पास ना टेन फ्लेवर्स थे, तो वो मैंने क्लिप रिकॉर्ड की थी, पर वो पता नहीं कहाँ चली गई मेरी। हाँ, उनके पास ना टेन फ्लेवर्स थे, बहुत ज़्यादा फ्लेवर्स थे उनके पास। तो हमने पहला पहला फ्लेवर था चीज़ फ्लेवर, हमने सोचा कि चलो चीज़ फ्लेवर लेते हैं। फिर उन्होंने बोला वो ख़त्म हो गया, अब मायो ले ले। तो हमने बोला ठीक है। सो गाइस ये देखो स्पिरल पोटैटोस हमारे बन गए हैं। तो मुझे तो बड़ी खुशी हुई कि ये बन गए हैं। अभी ये इस पे ना उन्होंने पूछा कि ऊपर से भी मायो लगानी है ना, हाँ, उन्होंने बोला मायो है ना, मैंने बोला हाँ। उन्होंने पहले मसाला लगाया, ठीक है उनका, फिर उन्होंने पूछा कि आपको मायोनीस लगवानी है, मैंने बोला हाँ, मुझे वैसे पसंद नहीं है, पर गाइस इसमें बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। तो उसके बाद ना उन्होंने ऐसे प्लेट में रखा और उसके ऊपर मायोनीस वगैरह लगाई। और गाइस ये देखें, बूम, हमारा स्पिरल पोटैटो रेडी है। तो मैं इसे लेकर गई मम्मा वालों के पास और उनके रिएक्शन थे वाओ। तो गाइस उसके बाद मैं फिर से गई कॉर्न लेने, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा पसंद आए थे, तो हमने सोचा कि और भी ले लेते। उसके बाद मैं और उसके बाद हम लौट गए अपने घर। लो जी सिंगर आ गई।
दिल है सुनाई देती है जिसकी धड़कन तुम्हारा दिल या हमारा दिल है।
सो गाइस उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।